Very very good evening to all of you. तो डियर स्टूडेंट, अर्थमेटिक की आज हम नेक्स्ट क्लास पर आ चुके हैं और आपके सामने क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को आप देखेंगे तो एफएमएस में, एमबीए में, ये 2003 में नवंबर में और दिल्ली यूनिवर्सिटी में ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है। आइए इस क्वेश्चन को देखेंगे किस तरीके से आप करोगे। पहले आप इस क्वेश्चन को देख लीजिए। यहां पर थोड़ा सा मैं साइज बड़ा कर देता हूं ताकि आप विजिबिलिटी रहे आपके लिए। ये रहा क्वेश्चन, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या है आपके सामने स्क्रीन पर है और आप देख भी पा रहे हैं। बच्चे क्वेश्चन ये है कि हमारे पास में एज ग्रुप इन ईयर है। तो age group in year basically इसको हम क्या बोलते हैं, जो एज ग्रुप है उसको बेसिकली हम एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है जी। और अगर आप देखेंगे इसको ना थोड़ा सा यहां करते हैं, सही रहेगा। हम्म ठीक, हाँ जी, देखेंगे एज ग्रुप जिसको हम डेटा है एक्स से रिप्रेजेंट करेंगे, जो कि क्या है 20 से पांच पांच का गैप है और ये मेरे पास में 65 तक है। तो 20 से 25 एंड 25 से 30 और 30 से 35, 35 से 40, 40 से 45 एंड 45 टू 50, 50 टू 55 एंड 55 टू 55 टू 60 एंड 60 टू 65। ये एज ग्रुप है पैंसठ वर्ष तक, 60 से पैंसठ तक। और जो नंबर ऑफ एम्प्लॉइज हैं, जिसको हम बेसिकली क्या कहेंगे, यहां पर नंबर ऑफ एम्प्लॉय को फ्रीक्वेंसी कहेंगे। तो इस एज ग्रुप में कितने एम्प्लॉय हमारे पास में, 30 एम्प्लॉय है। और 160, 210, 160 एंड 210, 180, 145, 180, 145, 105, 105, 70, 60, 40, 70, 60, 40।
क्लियर है? अब आप यहाँ पे देखेंगे, दिख रहा है आपको सबको? हाँ दिख रहा है। अब बच्चे क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन पे आते हैं। The following data relate the age distribution of the thousand employees working in the large industries house. तो टोटल नंबर ऑफ कितने एम्प्लॉइज हैं, ये हमारे पास पे थाउजेंड एम्प्लॉइज हैं। क्या due to the continuous losses it is decided to bring down the employee strength to thirty percent of the present number according to the following scheme. तो उसमें से क्या कर रहा है, तीस परसेंट क्या कर रहा है ये, उसमें से आपका डाउन कर रहा है। फर्स्ट क्या कर रहा है, to the first fifteen percent of the lower age group. तो जो लोअर एज ग्रुप में से पंद्रह परसेंट क्या कर रहा है इसने, डाउन करा। पहले आप क्वेश्चन को देख लें, पंद्रह परसेंट क्या करा इसमें से डाउन करा। तो आपके पास में पता होना चाहिए सबसे पहले कि मेरे पास में थाउजेंड एम्प्लॉय हैं और पंद्रह परसेंट इसका मतलब एम्प्लॉय बाहर निकालने का मतलब हो गया एक सौ पचास एम्प्लॉय आप बाहर निकालने की बात कर रहे हैं। और ये किस एज ग्रुप से आप एक सौ पचास निकालेंगे, तो कह रहा है to the first fifteen percent of the lower age group. तो लोअर एज ग्रुप से, जो लोअर एज ग्रुप तो यही है ना, तो इसमें से डेढ़ सौ एम्प्लॉय निकालेंगे। तो डेढ़ सौ एम्प्लॉय कैसे निकालेंगे, इसमें से तो आपका सबसे पहले क्या हो जाएगा, थर्टी तो आप यहाँ से ले लेंगे, तो थर्टी माइनस कर देंगे तो ये तो जीरो बचेगा। अभी एक सौ पचास एम्प्लॉय निकालने हैं तो मैक्सिमम यहाँ से तो तीस ही एम्प्लॉय आप निकाल सकते हो ना, लोएस्ट में से तीस एम्प्लॉय है तो तीस ही तो बाहर कर सकते हो आप, लेकिन आपको डेढ़ सौ बाहर करने हैं। तो बाकी के कितने बचे एक सौ बीस, तो बाकी के एक सौ बीस आप यहां से बाहर कर दोगे, इसमें से दूसरे में से लोअर में ये सारे आ रहे हैं। तो यहां पर आपके पास कितने बच गया, अब आपके पास में बच गया फोर्टी, तो फोर्टी एम्प्लॉय आपके पास में बचा है। अब to absorb the next forty five percent in other branches, तो थाउजेंड एम्प्लॉय का फोर्टी फाइव परसेंट और निकालना है, तो मतलब चार सौ पचास एम्प्लॉय और बाहर करने हैं अदर ब्रांचेस से। तो यहां पे चालीस बचा था, तो यहां से मैं चालीस को और निकाल देता हूं, तो जीरो बचा। तो अब मेरे पास में चालीस निकाल दिया, अब चार सौ दस बचा। मैं देखता रहता हूं कितना, चालीस एम्प्लॉय बाहर कर चुका हूं तो चार सौ दस बचा, ठीक है। अब इसमें से मैं पूरे के पूरे दो सौ एम्प्लॉय और बाहर निकाल देता हूं, दो सौ दस, सॉरी दो सौ दस एम्प्लॉय बाहर निकाल देता हूं, तो क्या बचेगा, जीरो। तो इसमें से दो सौ दस एम्प्लॉय बाहर निकाल दिया मैंने, तो दो सौ बचा। अब यहां पे मैं पूरे एक सौ अस्सी को आउट कर देता हूं भैया, आउट हो जाओ, जीरो बचा। तो अब मेरे पास में एक सौ अस्सी मैंने और बाहर कर दिए, अब मुझे बीस और बाहर करने हैं। क्लियर है बात समझे? तो इसमें से मैंने क्या करा, अब बीस एम्प्लॉय बाहर कर दिए, तो मेरे पास में एक सौ पच्चीस एम्प्लॉय यहां बचा हुआ है।
आगे क्या कहता है, to make ten percent from the highest age group. तो आपका थाउजेंड का, थाउजेंड का टेन परसेंट मुझे अभी और बाहर करना है, तो कितना हो गया हंड्रेड। तो हंड्रेड एम्प्लॉय बाहर करना है हाईएस्ट एज ग्रुप से। तो हाईएस्ट में तो ये आ, नीचे से आएगा ना हाईएस्ट, तो मैं फोर्टी ही माइनस कर पाऊंगा इसमें से मैं, तो यहाँ पर जीरो बचा। और पूरे सौ बाहर करने हैं तो बाकी साठ कहाँ से बाहर करूँ, हाईएस्ट में फिर यहाँ से साठ, तो ये क्या बचा, जीरो बचा। तो अब मेरे पास में कुल मिलाकर के जो बचा हुआ है, जो रह गया, जो बच गया, वो चालीस से पैंतालीस और पचास से पचपन, ये मेरे पास में कुल मिलाकर के रह गया है। तो आइए मैं इस चीज को I continue कर देता हूं चालीस से पचपन तक जो मेरे पास में बचा है। Forty X to forty five, forty five to forty to forty five, forty five to fifty, fifty to fifty five, fifty five to sixty and sixty, ये तो खत्म, फिफ्टी फाइव ही तक बचा था हमारे पास पे। कहाँ तक बचा था, फिफ्टी फाइव तक बचा था। वो भी कितने बचे थे हमारे पास, एक सौ पच्चीस, एक सौ पाँच और सत्तर। एक सौ पच्चीस एम्प्लॉय यहाँ बचा था, एक सौ पाँच यहाँ बचा था और सत्तर एम्प्लॉय यहाँ बचा था। ये फ्रीक्वेंसी है। इसका मुझे क्या करना है, मीन निकालना है। कह भी क्या रहा है हमसे, ये देखिएगा। Calculate the age limit of the employee retained and also find the approximate average age of the retained. जो बचे हुए हैं उसका हमें क्या निकालना है, एवरेज एज निकालना है। ठीक है जी, जो बचे हुए हैं। तो यहाँ पे मेरे पास इसका मीन कैसे निकालते हैं, कंटिन्यूस सीरीज है ये तो पता है हमें, तो मुझे मिड वैल्यू की नीड होगी। तो मिड वैल्यू कैसे निकालेंगे, इसको हम सम करेंगे और डिवाइडेड बाय सम करके डिवाइडेड बाय टू कर देंगे। तो खैर फोर्टी टू पॉइंट फाइव आएगा, इसके मिड में तो फोर्टी टू पॉइंट फाइव होता है ना। अब पाँच का गैप दे देते हैं फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव और पाँच का गैप दे देते हैं फिफ्टी टू पॉइंट फाइव। डायरेक्टली निकाल देते हैं हम एफ एम। तो F M one twenty five into forty two point five, बावन पिछहत्तर, ठीक है, और one zero five multiply by forty seven point five, तो यहाँ पर हमारे पास में four nine eight seven point five और इसी तरीके से fifty two point five into seventy, तो क्या आया मेरे पास में थ्री सिक्स सेवन फाइव।
अब सॉल्व करेंगे यहाँ पर हम, तो सिग्मा एफ एम जो हमारे पास में आएगा प्लस उनचास सतासी, उनचास सतासी पॉइंट पाँच प्लस बावन पचहत्तर, तो सॉल्व करेंगे one three nine three seven point five. Mean का फॉर्मूला क्या होता है? X bar equals to sigma F M upon sigma F, जिसमें कि आपके पास में सब कुछ है। सिग्मा एफ एम आपके पास में है one three nine three seven point five and sigma F भी आपके पास में है, आ, जो आपके पास में एम्प्लॉय बचे हैं। अब जो ये आपके सब तो एम्प्लॉय अपने बाहर कर दिए, आपके पास एम्प्लॉय बचे कितने हैं ये, तो उसको ऐड करते हैं। एक सौ पच्चीस प्लस एक सौ पाँच प्लस सेवेंटी, तो तीन सौ एम्प्लॉय बचे हैं आपके पास में। क्लियर है? तो तीन सौ एम्प्लॉय आपके पास में हो गया ये सिग्मा एफ। क्लियर है? तो आपके पास में तीन सौ सिग्मा एफ, तीन सौ, X bar equals to one three nine thirty seven point five upon three hundred. अब सॉल्व करेंगे इसको, one three nine three seven point five divided by three hundred, तो एक्स बार इक्वल्स टू क्या आया, forty six point four five. जो रिमेनिंग एम्प्लॉय रह गए हैं इनका जो एवरेज एज है आपका ये आया है। मैं चैट पे ध्यान नहीं दे पाया। सर क्लास अभी स्टार्ट हुई है क्या? सर एफएम में फर्स्ट फिफ्टी थ्री वन पॉइंट चेक कर लेते हैं। फर्स्ट, हाँ सही कह रहे हैं आप, forty two point five multiply by one two five, पाँच सौ इकतीस। ये ऐसे मिस्टेक क्यों हो रही है कैलकुलेटर से? पाँच सौ इकतीस दो पॉइंट पाँच प्लस उनचास सतासी, उनचास सतासी पॉइंट पाँच प्लस छत्तीस पचहत्तर, छत्तीस पचहत्तर, एक सौ उनतालीस पचहत्तर डिवाइडेड बाय तीन सौ, 46.583 ये एवरेज आया। बच्चे इसमें ना टोटल एम्प्लॉय का ही ये बात कर रहा है। The following data relate to the age distribution of the thousand employee working in the large industries house. Due to the continuous losses, it decided to bring down the employee strength to 30% of the present number according to the following scheme. तो उसने सोचा कि अब जो उसकी स्ट्रेंथ है, इस स्ट्रेंथ को वो 30% तक ले जाएगा अभी के से कंपेयर करे तो। और हुआ भी, 1000 एम्प्लॉय की कंपनी थी, अब 300 एम्प्लॉय कंपनी रह गई, तो अपने स्ट्रेंथ को 30% पे लेके गया नहीं गया, 1000 का 30% हो गया। क्लियर है? अब आगे आपसे 15% फ्रॉम द लोअर ग्रुप, तो जब भी आपका ये नहीं बताया जाता है ना कि परसेंटेज कहां से लेना है, जैसे कि 45% अप्लाई करना है तो किस पर अप्लाई करना है, रिमेनिंग पर, इनिशियल पर, तो जब भी आपको ये चीजें मेंशन नहीं होती है ना कि परसेंटेज कहां पर अप्लाई करना होता है, तो इनिशियल पे ही अप्लाई होता है परसेंटेज, ऑलवेज ध्यान रखना इस बात का। क्लियर है?